हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाएं।
किसानों ने 55 पैसे किलो में बेची प्याज। कब किसानों की मन की बात सुनेंगे पीएम Modi? केंद्र और राज्य की BJP सरकारें भले ही किसानों को राहत देने के बड़े-बड़े दावे कर रही हों, लेकिन हकीकत यह है कि किसानों को कोई राहत मिलती नजर नहीं आ रही। किसानों की बदहाली की ताजा मामला अब गुजरात से सामने आया है, जहां प्याज और लहसुन उगाने वाले किसानों को अपनी फसलें कौड़ियों के दाम पर बेचनी पड़ी। द हिंदू की एक रिपोर्ट के मुताबिक 25 दिसंबर को गुजरात के राजकोट जिले के रहने वाले एक किसान धर्मेंद्र नरसी पटेल को अपनी 3590 किलो की प्याज की फसल गोंडल स्थित एग्री प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी में सिर्फ एक हजार नौ सौ चौहत्तर रुपए में बेचनी पड़ी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पटेल को ही अपनी मेहनत के पैसे नहीं मिले। पटेल की तरह ही प्याज और लहसुन उगाने वाले हजारों किसानों को इसी तरह अपनी फसल जबरदस्त घाटे में बेचने को मजबूर होना पड़ता है। बता दें कि गुजरात के भावनगर, राजकोट, जामनगर, अमरेली, जूनागढ़ और कच्छ जिलों में प्याज और लहसुन की काफी पैदावार की जाती है, लेकिन इन फसलों के दामों में चल रही मंदी के से इलाके के किसानों की परेशानियां काफी बढ़ रही हैं। इलाके के किसान, किसानों का कहना है कि फसल से के कम दामों के चलते वह अपनी फसल को अपने घर में ही रखने को मजबूर हैं। राज्य के विभिन्न एग्री प्रोड्यूसर मार्केटिंग कमेटी के सेंटरों पर किसानों को अपनी फसल घाटे में बेचने को मजबूर होना पड़ता है। किसानों का कहना है कि उन्हें उनकी लागत के हिसाब से भी पैसे नहीं मिल रहे, जिसके चलते उन्हें नुकसान उठाना पड़ता है। इतनी मेहनत और वक्त लगाने के बाद भी उन्हें कुछ नहीं मिल रहा। किसानों में इसको लेकर काफी निराशा है।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।